हे गाइज वाट्स अप तो गाइज आज है तीज तो आप सबको हैपी तीज तो गाइज आज हमारी मा यानि हमारी दादी ने सुबह हलवा पूरी और पूड़े बनाये थे तो काफी हैवी नाश्ता हो गया था तो अभी बज रहे हैं 3.43 तो हमारा कुछ तड़कता फड़कता यानि बाहर का खाने का मन हो रहा था तो हमने डिसाइड किया है कि हम लोग घर पे ही पीजा बनाने वाले है तो हमने पापा से समान मंगा लिया था पीजा का तो आज हो मैं आपको दिखाता हूँ ये वो समान है ये पीजा बेस कैपसीकम टमाटर और कैचप है ये ब्रेड है इसको मत गिनो और ये चीज है जो हमने यूट्यूब से ही देखके घर पे बनाया पनीर से तो इनी सब चीजों से आज हम बनाने वाले है पीजा तो गाइज अभी सबजिया काट दी है और यहां पे अब हम सोस फैला रहे हैं पीजा के ऊपर तो माइक्रोवेव में हम बनाएंगे अपना पीजा तो गाइज अब सोस तो लग गई है तो अब सबजिया डालने का टाइम है सबजी डल गई है अब चीज की बार ही है तो यह वही चीज है जो हमने यूट्यूब से देखके घर पे ही बनाया था सो गाइज हमने अपने पीजा पे सारी टोपिंग डाल दिया है तो अब हम अपने पीजा को माइक्रोवेव में डाल रहे है और मुझे लगते है शिक्स मिनट काफी रहेगा तो इसको करते है ओन खूम रहे हैं अंदर सो गाइज मैंने सेम प्रोसेस इसके साथ भी किया ब्रेड के साथ में जितने वो बन रहे है इतने हैं आपको मैं दिखा देता हूँ सेम चीजे है बिलकुल सो गाइज हो गया है ये तो अभी इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं उसके बाद निकालते हैं तो अभी पापा पीजा को निकाल रहे हैं और गाइज मुझे लग रहे हैं पीजा काफी अच्छे से पक चुका है सो गाइज हमने अभी पीजा प्लेट में रख लिया है और ये देखो कोक भी है साथ में सो गाइज सोरी कोक नहीं पैपसी गाइज मैं आपको अब खाके भी दिखाता हूं मैंने पहली कट कर लिया पीजा अच्छा है चीज भी ऐसा लग रहा है जैसे घर पे बनाई हूं नहीं लिया ऐसा लग रहा है जैसे मार्केट से खरीड के लाएज सो गाइज अभी बच चुके है पाच और गाइज हमने पीजा खा लिया है और पीजा बहुत ही ज्यादा टेस्टी था मैं कोई जूट नहीं बोल रहा हूं और गाइज जो हमने ब्रेट वाला पीजा बनाया था वह भी अच्छा था मतलब वो ज्यादा ही हाड हो गया था और उसमें नमक भी ज्यादा हो गया था सो गाइज अभी टाइम हो रहा है छे और गाइज हम लोग पी रहे हैं दूद देखो गाइज कैसी मूश बन गई तो अब हमने दूद पी लिये और अब हम जा रहे हैं बाहर पोधों को पानी दे ले थंदी हे हावा के जवाई संहालो हम को कभी नह जाए सहलाए संहालो हम को सभी से आगे जाए हमी है उनने के प्यारे सभी से आगे जाए थनदी है लावाव हमी तो है तुम्हारे खार तभी तो है तुमारे द्वार बाद नाचोरो कभी हमारा सार कभी न कभी तो न द्राइब तो गाइज अब ही आगए है हम छट पे क्रिकेट खेल ले तो चलो खेलते हैं और आपने देखे ही होंगे क्या प्यारे प्यारे व्यूज आ रहे थे तो भाइ टाइम हो रहे 7-3 और गाइज क्रिकेट खेलते खेलते काफी ठक गया है पसीना भी आ रहा है तो गाइज मैं इस व्लोग को करता हूँ एंड और गाईज मैं होप करता हूँ कि आपको ए व्लोग पसंद आया होगा पसंद आया होगा तो इस व्लोग को कर देना लाइक और चैनल को भी सस्क्राइब कर देना मिलते है जल्दी नेक्स्ट व्लोग में तब तक के लिए गुडबाई